जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मैं कृष्णा शुक्ला आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं UP Sangam by MD classes के यूट्यूब चैनल पर। और जैसा कि प्यारे बच्चों सभी आपको पता है, और बहुत सारी उम्मीदें, बहुत सारी आशाएं, बहुत सारी आकांक्षाएं आप अपने दिमाग में लेकर के आए। तो कहते हैं कि जो लोग घर से निकल पड़े हैं उनको तो मंजिल मिल ही जाएगी, और गुमराह तो वो हैं जो अभी घर से ही नहीं निकले। तो इसी उम्मीद, इसी जोश, इसी जुनून, इसी पागलपन के साथ अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ेंगे और अपने लक्ष्य के लिए, अपने लक्ष्य के लिए जोशीले और जुनूनी बनिए। विश्वास रखिए, परिश्रम का फल सफलता ही है। बिल्कुल सफलता मिलनी तय है, लेकिन कहते हैं सफलता उनके निश्चित कदम चूमती है जो लोग परिश्रम करते हैं। आज आपसे मैं बातें क्या करने वाला हूं, देखिए बहुत बड़ा इसका कोई रहस्य नहीं है, इसका आ, किसी भी प्रकार का कोई ऐसा सीक्रेट नहीं है जो, लेकिन हाँ कुछ सीक्रेट इसमें बहुत बड़ा छिपा है, खासकर हमारे तैयारी करने वाले बच्चों के लिए। इसमें खासकर तो शुरू से लेकर अंत तक वीडियो देखेंगे, बहुत बड़ी वीडियो नहीं होगी जिसमें आप बहुत सारी चीजें अलग पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं आगे की तहरीर। देखिए, सपना है जिनका लेखपाल बनने का, सपना जिनका है लेखपाल बनने का, तो यहां पे जानना है पढ़ना क्या है, छोड़ना क्या है, कैसे पढ़ना है, क्या क्या जरूरी है, किसको पढ़ना है, अभ्यास क्या करना है, अभ्यास क्या करना, खासकर सभी यहां पे लेखपाल के बच्चों के लिए तो यहां पे ये मुहिम है ही है, लेकिन इसके साथ साथ और भी कंपटीशन की तैयारी करने वाले हमारे जितने भी भाई बंधु हैं उन सभी के लिए भी एक महत्वपूर्ण संदेश है कि क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, अपने आप का माइंड सेटअप यहां पे करना है, टाइम का मैनेजमेंट करके पढ़ना है। तो आइए आते हैं, देखते हैं यहां पर जबरदस्त बात क्या है और कुछ कॉन्सेप्ट यहां पर हम लोग देखेंगे। देखिए यहां पर हमने यहां सीखा है कि वाक्यांश के लिए एक शब्द, और ये आपका सिलेबस है, ये आपका टोटल यहां पे जो सिलेबस लिखा हुआ है, और इसके साथ साथ यहां पर लिखा है ये इनका इनका अभ्यास करना है, और इसके बाद मतलब इनको हमें पढ़ना है, ये क्या करना है, पढ़ना है, पढ़ना है और अभ्यास करना है, पढ़ना है और क्या करना है, इनका पूरी तरीके से इनकी प्रैक्टिस करनी है। पढ़ने के साथ साथ इनकी क्या करनी है भाई, प्रैक्टिस करनी है। लेकिन जरा समझिए बात को ध्यान से, पूरी बात को बहुत ही ध्यान से समझेंगे।
इनमें ये वाले हमें पढ़ने हैं, इतने टॉपिक हमको पढ़ने हैं। और इसके साथ देखिए यहां पर इनमें हमें अभ्यास करना है। वाक्य एवं वर्तनीय शुद्धि, लिंग, वचन, कारक, काल, संधि विच्छेद, समास और गद्यांश, इनको हमें पूरी तरीके से अभ्यास करना है और प्रैक्टिस करना है। तो आइए देखिए कैसे और क्या क्या यहां पर हम बहुत सारी चीजें, तो पहले टॉपिक से आज हम कुछ ट्रिक्स के माध्यम से आपको बताएंगे यहां पर कौन कौन से वाक्यांश के शब्दों को याद करना है। तो आइए, क्योंकि समय जो है वो बहुत बड़ा बलवान है। समय क्या है दोस्तों, बहुत बड़ा बलवान है, टाइम आपके लिए बहुत ही कीमती है। तो आइए आज शुरू करेंगे जबरदस्त तरीके से। तो यहां पर देखते हैं, सबसे पहले यहां पर वाक्यांश के एक शब्द की प्रैक्टिस के लिए हम लोग देखिए क्या समय की हम लोगों ने बात की है, क्योंकि पुरुष होत बलवान नहीं, समय होत बलवान। पुरुष होत बलवान नहीं, समय होत बलवान। तो समय का तकाजा देखिए यहां पर क्या क्या आपसे पूछता है, क्या क्या सवाल आपके यहां पर बनते हैं। सूर्योदय, सूर्योदय से शुरू होता है, सूर्योदय से शुरू होता है, यानी सूर्योदय के पहले का समय, सूर्योदय के पहले का समय, सूर्योदय के पहले का समय क्या कहलाता है? तो मेरे प्यारे बच्चों उषा काल। क्या कहलाएगा? उषा काल कहलाएगा। और याद रखिएगा उषा काल के पहले का समय, उषा काल के पहले का, उषा काल के पहले का समय क्या कहलाएगा? ब्रह्म मुहूर्त कहलाएगा। क्या कहलाएगा? ब्रह्म मुहूर्त कहलाएगा। याद रखना सभी लोग, क्या कहलाएगा भैया? ब्रह्म मुहूर्त कहलाएगा, सब लोग याद रखेंगे। इसके बाद देखिएगा दोपहर, दोपहर के पहले का समय, दोपहर के पहले का समय, दोपहर के पहले का समय क्या कहलाएगा? दोपहर के पहले का, तो ये कहलाएगा पूर्वाहन, पूर्वाहन यानी पूर्वाहन कहलाएगा। लेकिन अगर आपसे पूछेगा दोपहर का समय क्या कहलाएगा, दोपहर का समय, दोपहर का समय क्या कहलाएगा? तो मध्यान्ह कहलाएगा। यहां से देखिए आपका एक क्वेश्चन पक्का है, आपके एग्जाम में आना ही आना। दोपहर का समय क्या कहलाएगा? मध्यान्ह कहलाएगा। लेकिन यहां पे दोपहर के बाद का समय, दोपहर के बाद का, दोपहर के बाद का यानी समय क्या कहलाएगा? याद रखिएगा, तो यहां पर क्या कहलाएगा भैया? यहां पे कहलाएगा अपराह्न। क्या कहलाएगा? अपराह्न कहलाएगा, याद रखिएगा। इसके बाद देखिएगा संध्या काल का समय क्या कहलाएगा? संध्या काल का समय, संध्या काल का समय क्या कहलाएगा? संध्या काल का समय गोधूली कहलाएगा, गोधूली कहलाएगा। क्या कहलाएगा? गोधूली कहलाएगा। और याद रखिएगा मध्य रात्रि का समय क्या कहलाएगा? मध्य रात्रि का समय क्या कहलाएगा? मध्य रात्रि का समय क्या कहलाएगा? तो सभी लोग याद रखेंगे मध्य रात्रि का समय क्या कहलाएगा? निशीथ कहलाएगा। क्या कहलाएगा? निशीथ कहलाएगा। और एक समय यहां पर और बच रहा है, यहां याद रखिएगा रात्रि का तीसरा पहर, रात्रि का तीसरा पहर क्या कहलाएगा? तो रात्रि का तीसरा पहर कहलाएगा त्रियामा। क्या कहलाएगा बच्चा? रात्रि का तीसरा पहर कहलाएगा त्रियामा। तो ये देखा आपने, समय का चक्र, समय का पहिया घूम रहा है, समय का पहिया, समय का चक्र घूम रहा है। तो ये था, इस तरीके से याद करना क्या क्या है, एक साथ हम लोग पढ़ेंगे। आगे कंटिन्यू देखने के लिए सभी लोग UP Sangam चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी बच्चों का। Thank you so much.